नमस्कार and I welcome you to the channel. तो HPU B.Ed की टेंटेटिव शेड्यूल जारी किया है यूनिवर्सिटी ने 2022-23 सेशन के लिए। टेंटेटिव शेड्यूल है ये, इसका मतलब है कि इसमें चेंजेस भी हो सकते हैं। ओके, तो देखते हैं कि क्या क्या कब काउंसलिंग है। फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग जो है आपकी आठ तारीख से चौदह तारीख तक चलेगी, यानी कि आपको बीएड ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए जो कॉलेज की सिलेक्शन है आपको कैंडिडेट्स के लिए प्रेफरेंस आपको देनी पड़ेगी कैंडिडेट लॉगिन से। ठीक है, आप पांच प्रेफरेंस दे सकते हो, मैक्सिमम पांच प्रेफरेंस आप दे सकते हो कॉलेज की, यानी कि आपको फर्स्ट पे कौन सा कॉलेज चाहिए या वो नहीं मिलता अगर तो दूसरे पे कौन सा चाहिए, तीसरे पे कौन सा चाहिए, ऐसे आपको पांच प्रेफरेंस आप दे सकते हो। आप कम भी दे सकते हो अगर आपको लगता है कि मेरा इन्हीं में ही पड़ जाएगा तो आप दो तीन प्रेफरेंस भी काफ़ी होती हैं। तो आप आठ से चौदह तक आप अपनी प्रेफरेंस दे दिए। जो आपका कैंडिडेट लॉगिन है वहाँ से आपको लॉगिन करना है। उसके बाद आपको अठारह तारीख को जो आपको रिज़ल्ट आ जाएगा आपका कि आपको एलो, जो आपको एलोकेट होंगे कॉलेजेस उसका जो है आपको डिस्प्ले हो जाएगा, यानी कि आपको कॉलेज मिल जाएगा उस दिन अगर आपको मिलना होगा। अगर आपका काउंसिल में नंबर नहीं पड़ेगा उस दिन अगर, तो आपका वैकेंट रहेगा, यानी आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिलेगा। इसके बाद बीस तारीख से बाईस तारीख तक आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उस जो आपको कॉलेज अलॉट होगा उस कॉलेज में आपको हाजिर होना पड़ेगा बीस से बाईस तारीख के बीच में। ठीक है, ऑनलाइन सबमिशन ऑफ फीस, और आपको इन्हीं दिनों इन्हीं दिनों के बीच में बाईस तारीख से पहले पहले आपकी फ़ीस सबमिट करानी पड़ेगी। इकतीस हज़ार के समथिंग आपकी फ़ीस सबमिट होती है ऑनलाइन पोर्टल पे। ओके, तो ये तो रहेगा फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए। इसके बाद जब सेकंड राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट होगी, यानी कि जिनका नंबर है फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में नहीं पड़ेगा तो उनको सेकंड राउंड की काउंसलिंग में अप्लाई करना पड़ेगा। ओके, तो उनकी काउंसलिंग चौबीस तारीख से शुरू हो जाएगी। तो डिस्प्ले ऑफ वैकेंट लिस्ट, यानी चौबीस तारीख को आपकी लिस्ट आ जाएगी कि किस कॉलेज में कितनी सीट्स खाली हैं। उसके बाद जो है चौबीस तारीख से अट्ठाईस तारीख तक आप कॉलेज को प्रेफरेंस दे सकते हो, जैसा कि ऊपर दिया हमने कि पांच प्रेफरेंस आप दे सकते हो। अट्ठाईस चौबीस से अट्ठाईस तारीख तक अपने कॉलेज के लिए प्रेफरेंस दे दी। ओके, तो चौ इकतीस तारीख को आपका रिजल्ट आएगा, इकतीस अगस्त को, कि आपको कौन सा कॉलेज मिला, अलॉट हुआ। अगर आपको कॉलेज अलॉट हो गया तो आपको एक तारीख से तीन तारीख के बीच आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो आपको कॉलेज अलॉट होगा उस कॉलेज में जाना पड़ेगा, और इसी बीच आपको ऑनलाइन फ़ीस भी सबमिट करनी पड़ेगी। ठीक है, तो आपका ये प्रोसेस रहेगी सेकंड राउंड की काउंसलिंग के लिए। अब जिनका सेकंड राउंड की काउंसलिंग में भी नंबर नहीं पड़ा है, यानी कि जिनके मार्क्स कम है, तो उनकी काउंसलिंग थर्ड राउंड की पाँच तारीख से शुरू हो जाएगी, यानी कि पाँच तारीख को वैकेंट लिस्ट जो है कॉलेज की सीट्स, किस कॉलेज में कितनी सीट्स खाली है, वैकेंसी की रिपोर्ट जो है यूनिवर्सिटी जारी करेगा। इसके बाद पाँच तारीख से सात तारीख के बीच में सिलेक्शन ऑफ कॉलेज वही प्रोसीजर रहेगा कि five preferences for the candidate who does not applied in first and second round counselling. यहाँ कहा गया है कि जिन्होंने फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड की काउंसलिंग में अप्लाई नहीं किया है वो भी इस राउंड में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। कुछ होते हैं जिन्होंने फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड की काउंसलिंग अटेंड नहीं की होती, तो यहाँ भी वो अप्लाई कर सकते हैं थर्ड राउंड की काउंसलिंग में, ठीक है। तो यहाँ आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो पाँच से सात तारीख के बीच आप अप्लाई कर सकते हो कॉलेज के लिए, और दस तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा जिसको कॉलेज अलॉट होगा। ग्यारह से तेरह तारीख के बीच आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन होगी और इसी समय में आपकी ऑनलाइन सबमिशन भी होगी पेमेंट फ़ीस की, ठीक है। तो तेरह तारीख तक आपका जो है ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद बचेगा मॉप अप राउंड की काउंसलिंग, ठीक है। मॉप अप राउंड होता है अंतिम राउंड, लास्ट राउंड। पंद्रह तारीख को आपको वैकेंट, अगर किसी कॉलेज में सीट खाली बचती है तो वो लिस्ट जारी कर देगा एच पी यू अपनी वेबसाइट पे। पंद्रह से सत्रह तारीख तक आपको कॉलेज प्रेफरेंस देनी है। उन्नीस तारीख को display the revised merit list after the correction at H P U website, तो उसमें जो करेक्शन बचती है वो होगी। इक्कीस तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा, जो आपको कॉलेज मिलेगा अलॉट हो जाएगा। तो बाईस से तेईस तारीख के बीच दो दिनों तक आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करनी पड़ेगी जो आपको कॉलेज अलॉट होगा वहाँ पे, और आपकी जो प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। ओके, तो ये अगर आपको कोई डाउट हो रहा होगा अभी तो ज़रूर बताइए, मैं आपकी हेल्प करूँगा। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। सो दैट्स इट. चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। God bless you all.